बड़ी खमर आपको बताते चले सीम योगी आदितिनाथ तीन दिवसिय दौरे पर उत्राखन पहुचे सीम योगी ने सीम धामी से मुलाकात की कल मध्य शेत्रिय परिशत की बैठक में शामिल होते वे नज़र आएंगे तो कल मध्य शेत्रिय परिशत की बैठक होगी जिसमें तमाम दिगज मुखे मंत्री योगी आदितनाथ भी शामिल होते वे नज़र आएंगे किदार नाथ बद्विड़ी नाथ धाम के भी दर्शन पूजन करेंगे सीम योगी आदितनाथ तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं सीम योगी आदितनाथ तीन दिवसे उत्रखन के दौने पर और मुखे मंत्री योगी आदितनाथ पहुंचे देरातून और सीम योगी ने सीम धामी से मुलाकात भी की और मतिर शेत्री परिश्ट की 24वी बैठक जिसमें शामिल होते वे नज़र आएंगे अब इतिशा के अदिक्षिता में ये बैठक होगी दौतर प्रदेश के मुखे मंत्री योगी आदितनाथ तीन दिवस्य दौरे पर उत्रखन पहुंचे हैं और रात्रे विश्ट्राम वही पर करेंगे शरिबार को शेत्रे परिश्ट की अब बैठक होगी जिसमें शामिल होगे बैठक में शामिल होने के बाद शाम को सीम यो की आदितनाथ कितानाथ धाम जाएंगे वही आठ ऑक्टूबर को बद्रीनाथ धाम के भी दर्शन पूजन करते वे नजर आएंगे ये कारिक्रम जो उत्राखन दौरे के दौरान रहने बाला है और ये तस्वीर देखी सीम योगी और मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी दोनों के बीच की मुलाकात की ये तस्वीर उत्राखंड के दोरे पर हैं तो सीम योगी आदेतना तीन दिवसे दोरे पर उत्राखंड पहुँच चुके हैं और ये तस्वीर देखे मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी से मुलाकात करते वे नजर आएं आपको बताते चले कि कल मद्य शेत्रे परिशद की बैठक होगी जिसमें शामिल होंगी तो साथी बद्री नाथ और किदार नाथ धाम भी जाएंगे जहां वो किदार नाथ धाम में बावा किदार के दर्शन पूजन करते वे नजर आएंगे तो बद्री नाथ धाम में बद्र विशाल के दर्श पूजन करने के बाद वो वापस लौट जाएंगे तो मद्य श्योत्री परिशत की 24 वी बैठक है बैठक केंड्र गुरह मंत्रे मतिशा की अध्यक्षता में पिहरी जिले के नरेंद्र नगर में आयो जित होगी और बैठक में उत्राखंड उत्तर प्रदेश मद्य प्रदेश 36 गड़ के मुखे मंत्री के अलावा इन चारों राज्यों के दो दो मंत्री भी और केंड्र और राज्य सरकार के अधिकारी भी शामिल होंगे